हेलो दोस्तों मेरे चैनल पर सबसे पहले तो सभी का स्वाधत है बहुत दिनों के बाद आज मैं खुद के लिए समय निकाल पाई और मैं गई नौडा में लगा विंटर मेला जो की शनिवार और रविवार को लगा है और मेरा ये व्लॉग पहले ही बन गया था बट मैं किसी क कारण से इसको नहीं अपलोड कर पाई तो आज जो है जब ये मेला लग चुका है तो मैं इसकी प्रिपरेशन की वीडियो डाल रहे हूं बहुत ही अच्छा ये विंटर मेला यहां लगाया गया है और काफी स्टॉल यहां पे हर स्टेट से आके लगे हैं बहुत सुन्दर स जावर्ट भी थी और सबसे अच्छे चीज़े मुझे यहां पे लगती है कि घर को सजाने से लेके किचन की चीज़े हो कोई भी समान आपको बहुत ही रिजनेबल रेट में यहां पर मिल जाएगी तो बहुत सुकून सा लग रहा था मुझे खुद के लिए समय निकाल पान हर चीज़ को मैं बारिकी से देख रही थी और इसलिए मैं शूट कर पाई जिनरली सब कोई साथ में होता है तो मैं नहीं कर पाती हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि मुझे बहुत काम तो नहीं था कुछ लेकिन मैं बहुत देर वहां बैटी और घूम घूम के देखा तो यह चीज़ें बहुत अच्छी थी और यहां पर खाने पीरिन की विवस्ता भी बहुत अच्छी है और हैंडलूम की चीज़ें से लेके हर कुछ अच्छा था तो समय मिला तो मैं एक वीडियो भी बनाने लगी क्योंकि वक्त नहीं होता है कि मैं खुद के लिए वीडियो भी बनाओ तो बहुत सुकून सा लग रहा था यहां बैट कर मुझे काफी शान्ती थी और हर चीज़ बहुत ही करीने से सजाया जा रहा था नौइडा में ये लगा हुआ है सिटी सेंटर के पास है ये तो लोकेशन अगर होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी और यहां पर पूरे साल पर जो है ना इस जगह पर नौइडा में जो है चीज़े की यहां पर लगी रहती है दुकानी है पर्मानेंट जहां पर बहुत अच्छे चीज़ आड़ियों से लेके घर की सजावर्ट किचिन से हर कुछ बहुत ही कम रेट पर मिलती है और यहां पर मैंने देखा की उट पगेर हैं और बच्चे जो है वो कार्ट लगे थे तो उस पे जो है चड़के फोटो किचवा रहे थे और बिल्कुल जो है काफी बढ़िया लग रहा थे यहां के और मुझे यह उट के साथ फोटो लेना वीडियो बनाना तो अकेली में ह ज्यादा मजा रहा था वैसे डर लग रहा था क्योंकि मैं डरती बहुत हूँ यह उट की सवारी या घोड़े की सवारी सब कर रहा थे लेकिन मैं नहीं कर सकती मुझे डर लगता है तो मैं दूर से ही खुश हो रही थी देखके तो बहुत अच्छा लगा गुल मिलाकर यहां पर आकर के और यहां पर जो है बुक किये जाते है पहले से अगर आपको जाकर फैमिली के साथ खाना पीना है या फ़न करना है तो हर कुछ यहां पर बहुत अच्छा इंतिजाम किया हुआ है और आपके 11 बजे तक यह चलती है सुबह के दसबजे से खुलती है और आपको इग्यारा बजे तक है तो ये संड़े और सैटरडे को है और वैसे यहां पर सरस मेला लगने वाला है बुद्वार यानि की डेट है आपका सोला फरवरी से लेकर छे मार्च तक यहीं पर सरस मेला लगने वाला है जो की काफी होगा और वो मेले की बारे में भी लोगों ने बता है काफी बढ़िया है तैयारी चल रही है कल्की सरस मेला सरस मेला है ना किया है कब से मेला 16 से 3 मार्च कौन सा मेला है अच्छा आप लोग यह सब लगाने आया है साथ सजावर चल रही है यहाँ पर काफी जोड सोड से चल रही है वहां भी स्टेज बन रहे है आइ तिनक तो काफी जोड सोड से तैयारियां चल रही है मेले की तो जैसा यहां पर जो काम कर रहे थे उन्होंने बताया कि 16 फरवरी से 3 मार्च तक होगा तो बहुती बढ़िया जगह है आप अपना समय यहां बिता सकते हैं फैमली के साथ आईए दोस्तों के साथ आईए और नहीं हो कोई तो मेरे जैसे अकेले भी हो तो आप आकर के यहां पर घूम सकते हैं अगर आपको अकेले घूमना पसंद है बिलकुल मेरी तरह तो तो मैं अकेले में बहुत देर यहां बैठी रही मुझे सुकून सा लग रहा था और बहुत अच्छा लग रहा था तो मैं काफी शाम तक यहां पर बैठी थी और मैं देख रही थी साथ सजावर्ट लोग कैसे कर रहे है फिर लगा कि अब नेरा सा होने लगा है तो मैंने सोचा आप घर जाना चाहिए क्योंकि यहां पर बाहर निकल के कोई सवारी नहीं मिलती है तो बस मुझे जाना पड़ा और मुझे बहुत अच्छा लगा यहां आकर तो घर के लिए मैंने किचन के लिए कुछ चीजे भी खरी दी वो मैं दिखाऊंगे आपको घर जाकर तो फुल मिला कर एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था सबसे अच्छी मुझे लगी यहां पे धूप में बैटना मुझे बहुत अच्छा लग रहा था और मैंने चाई भी पी लेकिन वो वीडियो नहीं शूट कर पाई क्योंकि कोई था नहीं तो मैं बस चाई पी लिए उसके बाद मैंने यह शूट किया इसी जगह पर बहुत अच्छे फूड स्टॉल भी लगाए जाएंगे जो आज तो नहीं थे क्योंकि सजावट के कारण सबको हटा दिया गया था लेकिन यह पूरे जो है साल भर यहां पे कुछने कुछ लगी ही रहती है तो बस इसमें मैंने बहुत सारे पॉट वाट खरीदे और उसके बाद मैं घर की तरफ चल पड़ी लेकिन मन दो नहीं हो रहा था क्योंकि मुझे बहुत सुखून सा मिल रहा था और हलाकि मैं बहुत जाजा आउटिंग नहीं करती हूँ तो यह जो आज का व्लॉग था यह बहुत अच्छा लगा मुझे बना करके भी तो अच्छा आप लोगों को भी लगेगा तो लाइक कर दीजेगा और घर की तरफ अब जा रही हूँ मैं तो घर आई बहुत लेट हो चुका था मुझे फिर मैंने सब के लिए जल्दी जल्दी ओमलेट बनाया क्योंकि सबको बहुत पसंद है खाना और यह आसानी से बन भी गया तो सबको ब्रेड और पराठे के साथ मैंने खिलाया और खुद भी फटा फट खाया क्योंकि मुझे किजन भी समेटना सुबह की तैयारी भी करनी होती है तो सारा काम करके मैं लगी कि चलो अब इसको देखा जाए तो प्रेयम ने हेल्प किया इसको अपन करने में तो सब कुछ मैं आपको दिखा रही हूँ मैं एक बड़ी सी पॉट लेकर आई थी कुकिंग के लिए ये स्पेशली मैंने बिर्यानी के लिए लिया क्योंकि मेरे यहां पे वेज और नॉन विच के बरतन अलग होते हैं अलग-अलग बनाने का और खाने का तो ये मेरे पास वेज के लिए नहीं था लेकिन यहां पर बहुत कम रेट मिला और उनकी जो शॉप है वो अब 6 मार्च के बाद वहां पे वापस लगेगी अभी सरस मेला की वज़ा से उन सभी को हटा दिया गया है तो वहां से मैंने एक और छोटी सी बड़ी प्यारी सी स्लीक सी ये ट्रे ली जो कि मुझे सिर्फ सौ रुपे में उन्होंने दिया और बहुत ही सुंदर सा मैंने ये तीन कडाई का सेट लिया जो तीनो तीन डिफरेंट साइजेस के थे तो बहुत अच्छा लग रहा था और ये भी ना सिर्फ 600 में उन्होंने मुझे दिया जो कि मुझे लगा कि ये तो बहुत सकती है क्योंकि ये 1200-1500 में मिलती है मैंने नौइडा में ही अलग-अलग जो रोट साइट में लगाते है वहाँ पर देखा तो काफी कम रेट में यहाँ पर मिल जाती है चीज़े इतनी ही खूबसूरत लग रही थी है तो बस मैंने इसके साथ साथ एक और प्लेट ली जो मुझे 6 की प्लेट चाहिए थी बट उनके बाद सिर्फ एक ही था जो उसने मुझे सिर्फ 150 की याने 1500 रुपय की दे दी तो यह इतना अच्छा लगा मुझे सारा कुछ खरीती है मुझे बहुत साथिस्फेक्शन लग रहा था कि मैं चीज़े भी सुन्दर ले आई और रेट भी मुझे जादा नहीं लगा तो इस तरह से यह चीज़े आपको वहाँ पे मिल जाएगी सरस मेला 16 फर्वरी से 3 मार्च है तो जरूर जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देती हूँ तो अब मेरा व्लॉग खत्म होता है और मेरा फैमली का जो टाइम है वो स्टार्ट होता है अगली वीडियो तक लिए बाई बाई